Welcome to exam Vivechna. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिंदी व्याकरण के उन प्रश्नों को जिन्हें लगातार परीक्षा में पूछा जाता रहा है। जैसे कि आप परीक्षा लीजिए हमीरपुर बोर्ड, इसके अलावा pgt hindi या हिंदी साहित्य की कोई भी परीक्षा हो, इसके अलावा अगर पुलिस, फॉरेस्ट गार्ड इत्यादि को भी हम लेंगे तो वहाँ पर भी व्याकरण के प्रश्न पूछे जाते हैं। इसलिए यह आपकी आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलिए प्रश्नों को शुरू करते हैं। हाँ, इससे पहले हमने इसके एक पार्ट को डिस्कस कर लिया है, अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसको भी देख सकते हो। तो ठीक है ना, तो चलिए आगे की वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर जो प्रश्न है 116 से लेकर 120 तक यहाँ पर शुद्ध शब्दों का चयन करना है। तो यहाँ पर जो 116 होगा तो यहाँ पर जो शुद्ध शब्द होगा तो वो हो जाएगा साधारण, इस प्रकार से लिखा जाता है। 117 में जो अर्जुन का शुद्ध रूप होगा तो वो हो जाएगा डी, अर्जुन इस प्रकार से लिखा जाता है। आगे है 118, तो यहाँ पर जो अभिव्यक्ति लिखी जाती है तो वो इस प्रकार से लिखी जाती है, विकल्प ए के अनुसार अभिव्यक्ति इस प्रकार से लिखी जाती है। आगे है 119, तो यहाँ पर जो वात्सल्य लिखा जाएगा तो वह विकल्प सी के अकॉर्डिंग लिखा जाएगा, वात्सल्य का रूप ये सही हो जाएगा। आगे है 120, तो यहाँ पर जो उत्सव बताना है कैसे लिखा जाता है, तो उत्सव लिखा जाता है इस प्रकार से। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात स्पष्ट कर दूँ, जो आप पिछली वीडियो को देखते हो अर्थात प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो को आप जितना ज़्यादा देखोगे उतना ज़्यादा आपको लाभ मिलता रहेगा। इसीलिए मैं आपको जितने भी प्रश्न होते हैं पिछले ईयर के पूछे हुए प्रश्न होते हैं उनको आपके समक्ष लाता हूं ताकि आपको इसका लाभ मिल सके। इसी के साथ आप हमारे हमारे जीके सेक्शन को भी देख सकते हो, जिसमें एचपी जीके है, इंडिया जीके है इत्यादि को भी डिस्कस किया जाता है। उनकी वीडियोस भी आप देख सकते हो, उनका भी आपको अवश्य लाभ मिलेगा। खासकर अगर हम बात करें LT Commission और LT TET के लिए ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है कि वो पिछली वीडियो को देखते रहे। जैसे हर संडे को मैं आपके समक्ष कोई ना कोई वीडियोस को लेकर आता हूं, उनको आपको देखना है क्योंकि वहां से आपका जीके सेक्शन कवर हो जाता है और करंट अफेयर का भी कवर, कवर हो जाता है। तो ठीक है ना, आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। आगे प्रश्न है 121, तो यहाँ पर 121 से लेकर 125 तक सही अर्थ को चुनना है। तो यहाँ पर अंग्रेजी का अर्थ दिया है और उसको हिंदी में परिवर्तित करके सही उत्तर का चुनाव करना है। ये तो एलटी में पूछे जाते हैं बहुत ज़्यादा, इसलिए आपको ध्यान में रखना है इसको। तो यहाँ पर प्रश्न है 121, तो यहाँ पर पूछा गया है सैंक्शन का हिंदी में क्या रूप होगा या क्या अर्थ होगा। तो सैंक्शन का रूप होता है मंजूरी देना, यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। आगे है 122, तो यहाँ पर है कंक्यूरेंस, इसका जो अर्थ क्या होगा हिंदी में, तो ये हो जाएगा सहमति, तो सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा।
आगे है 123 एक्सपर्ट, इसका हिंदी में क्या अर्थ निकलता है? तो ये निकलता है विशेषज्ञ। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। आगे है 124 टेक्निकल, इसका सही अर्थ क्या निकलेगा हिंदी में? तो ये निकलेगा प्राविधिक। सही विकल्प ए हो जाएगा। इसके पश्चात है 125, तो इसका जो सही उत्तर निकलेगा उसे देख लेते हैं। इन्फेंट्री, इसका सही अर्थ क्या होता है हिंदी में? ये होता है विकल्प ए पदाति। पदाति इसका सही उत्तर हो जाएगा। हाँ, आपको ये बता दूं, अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp Group के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उनके साथ भी जुड़ सकते हो। उनका लिंक आपको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहां पर जाकर आप उनके साथ भी जुड़ सकते हो। आगे का क्वेश्चन है 126, इसमें पूछा है पाँव उठाकर चलना। जो ये मुहावरा है पाँव उठाकर चलना, इसका क्या अर्थ निकलता है? तो ये होता है विकल्प ए शीघ्र चलना। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 127, इसमें पूछा गया है देवालय में समास है। तो जो देवालय है इसमें समास हो जाएगा तत्पुरुष। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 128, प्रत्युत्तर का संधि विच्छेद क्या होगा? तो जो प्रत्युत्तर है इसका संधि विच्छेद विच्छेद हो जाएगा विकल्प ए प्रतिजमा उत्तर। अगला क्वेश्चन है 129, इसमें पूछा गया है गुणवान का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो जो गुणवान शब्द है इसका स्त्रीलिंग हो जाएगा गुणवती। विकल्प यहाँ पर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 130, इसमें पूछा गया है क्षमा का बहुवचन क्या होगा? तो जो क्षमा है इसका बहुवचन क्षमा ही होगा। यहाँ पर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 131, नारी की भाववाचक संज्ञा क्या है? तो जो नारी शब्द है इसका भाववाचक संज्ञा हो जाएगी विकल्प बी नारीत्व। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ देता हूँ, आपको बताना है कि जो मीठा शब्द है इसकी भाववाचक संज्ञा क्या होगी। ये बहुत ही ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए आपको ये पूछ रहा हूँ मैं आपको कि मीठा का भाववाचक संज्ञा क्या हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है 132, तो इसमें पूछा गया है झूठ का विशेषण क्या होगा? तो जो झूठ शब्द है इसका विशेषण होगा झूठा। सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 133, इसमें कमजोर में उपसर्ग क्या है? तो मैंने आपको बहुत बार इसका बताया है अर्थ कि कमजोर और में कमजोर में उपसर्ग कौन सा होगा और प्रत्यय कौन सा होगा। तो यहाँ पर जो उपसर्ग होगा तो वो आगे का होता है, तो कमजोर में उपसर्ग हो जाएगा बी कम। अगला क्वेश्चन है 134, इसमें पूछा गया है अर्थ का पर्यायवाची क्या होगा? तो जो अर्थ का पर्यायवाची हो जाएगा ये हो जाएगा विकल्प ए संपदा। अगला क्वेश्चन है 135, त्यागी का विलोम शब्द होगा। तो जो त्यागी का विलोम शब्द हो जाएगा तो ये हो जाएगा विकल्प ए स्वार्थी।
आगे है क्वेश्चन, देवलोक का पर्यायवाची शब्द कौन सा होगा? देवलोक का अर्थ होता है जहां पर देव रहते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है स्वर्ग। सही उत्तर यहाँ पर डी हो जाना था। अगला क्वेश्चन दो, आकर्षण का विलोम क्या होगा? तो जो शब्द है आकर्षण, इसका विलोम हो जाना है विकर्षण। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तीन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो यहाँ पर जो शुद्ध शब्द हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, उन्नति। अगला क्वेश्चन है चार, निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो अशुद्ध शब्द हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, सन्यासी। इस प्रकार से नहीं लिखा जाता है बल्कि इस प्रकार से लिखा जाता है। बाकी श्रृंगार सही रूप है और उज्जवल ये भी सही रूप है। आपको ध्यान रखना है कि जो उज्जवल पूछा गया है ये इस तरह से लिखा जाता है उज्जवल, ये बहुत ही ज़्यादा बार परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए इसको आपने ध्यान में रखना है। उज्जवल इस प्रकार से लिखा जाता है विकल्प डी के अनुसार। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको एक ही प्रश्न में जाना ना जाने कितने ही प्रश्न यहाँ पर करवा रहा हूँ, इसलिए आपको प्रत्येक वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना होता है शुरू से लेकर अंत तक, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है पाँच, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। कौन सा यहाँ पर शुद्ध वाक्य होगा? तो यहाँ पर जो शुद्ध वाक्य होना चाहिए तो वो हो जाना था विकल्प डी, गुणवती महिला का सर्वत्र सर्वत्र समान होता है। क्या है? गुणवती महिला का सर्वत्र समान हो, होता है। तो यहाँ पर डी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छः, निम्नलिखित में से राष्ट्र शब्द का विशेषण बताइए। तो यहाँ पर जो राष्ट्र शब्द का विशेषण हो जाना था तो ये हो जाना था विकल्प ए, राष्ट्रीय। ए सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है सात, चांद पर थूकना का अर्थ क्या होता है? तो जो चांद पर थूकने का अर्थ हो जाएगा किसी महान व्यक्ति पर कलंक लगाना। यहाँ पर ए सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आठ, सब कुछ खाने वाला, इसके लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। तो जो शब्द सब कुछ खाने वाला है इसके लिए उपयुक्त शब्द हो जाएगा सर्वभक्षी। ए यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नौ, पीले है अंबर जिसके, इसका समस्त पद कौन सा है? जो पीले है अंबर जिसके, इसके लिए समस्त पद निकलेगा पीताम्बर। अगला क्वेश्चन है दस, जहां समस्त पद के दोनों पद प्रधान होते हैं वहां पर कौन सा समास होता है? तो वहां पर होगा आपका द्वंद्व समास, जैसे माता पिता, दिन रात इत्यादि। अगला क्वेश्चन है ग्यारह, अध्यक्ष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो देखिए कितनी बार ये प्रश्न रिपीट होते हैं उपसर्ग और प्रत्यय वाले। तो यहाँ पर जो अध्यक्ष है इसका उपसर्ग हो जाएगा विकल्प डी, अधि। अगला क्वेश्चन है बारह, घबराहट शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो जो घबराहट शब्द है यहाँ पर देखिए प्रत्यय वाला पूछा गया है, यहाँ पर उपसर्ग वाला। तो जो घबराहट शब्द में प्रत्यय रहेगा तो ये हो जाएगा आहट, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ।
अगला क्वेश्चन है तेरह, नमस्कार शब्द का कौन सा संधि विच्छेद सही होगा? तो ये हो जाएगा विकल्प ए, नमः जमा कार। तो विकल्प ए के अनुसार नमस्कार का संधि विच्छेद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौदह, व्यक्ति शब्द की भाववाचक संज्ञा कौन सी होगी? तो ये हो जाएगी व्यक्तित्व। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, फादर कामिल बुल्के की महत्वपूर्ण देन क्या है? तो ये होगा विकल्प ए, अंग्रेजी हिंदी कोश। अगला क्वेश्चन है सोलह, बलवाचार्य के शिष्य कौन थे? तो जो बलवाचार्य के शिष्य थे तो ये थे सूरदास। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। यहाँ पर आपके लिए एक प्रश्न छोड़ देता हूँ, जो हिंदी साहित्य के विद्यार्थी है या जो हमारे चैनल के साथ अपने LT Commission और टेट की तैयारी करते हैं उनके लिए प्रश्न होगा, बहुत ईजी प्रश्न है। आपको बताना है कि जो अष्टछाप के कवि हैं इनकी संख्या कितनी है, ठीक है ना, ये आपके लिए प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है, लरिकाई का अर्थ क्या है? तो जो लरिकाई है इसका अर्थ हो जाएगा विकल्प ए, बचपन। अगला क्वेश्चन है अठारह, कमर में पहनने वाले आभूषण को क्या कहा जाता है? तो वैसे तो कमर में पहनने वाले आभूषण को कमरबंद कहा जाता था, पर विकल्प में कुछ इस तरह के विकल्प नहीं थे, तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाना था तो वो हो जाना था विकल्प बी, किंकणी। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, बिस्मिल्लाह खां संगीत के किस क्षेत्र में प्रतिष्ठित थे? तो ये थे शहनाई वादन के तौर पर प्रतिष्ठित। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बीस, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुस चून। तो जो ये पंक्ति है यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा इसमें? तो ये हो जाएगा विकल्प डी, श्लेष अलंकार। तो यहाँ पर कुछ आगे हमारी पीडीएफ है जिन्हें हमने तैयार किया है, अगर आप इनमें इंटरेस्टेड हो तो आप इन्हें परचेज कर सकते हो। तो ये जो पहली पीडीएफ है ये है हिंदी साहित्य की मॉक टेस्ट की। इसमें आपको दस उत्कृष्ट मॉक टेस्ट दिए जाएंगे जो आपकी सभी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण रहेगी, जैसे assistant professor Hindi, PGT Hindi, LT commission, LT TET, NET SET इत्यादि के लिए। आगे है एक हज़ार अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की पीडीएफ, इसे भी आप चाहो तो खरीद सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।